दोस्तों, आप लोगों का आपके YouTube चैनल में स्वागत है दोस्तों। तो बहुत बड़ी वैकेंसी आज तक के SPORTS के इतिहास में इतनी बड़ी वैकेंसी नहीं आई है। अट्ठारह सौ निन्यानवे पद जो है निकल कर आए हैं, अट्ठारह सौ निन्यानवे पद SPORTS के। तो बहुत बड़ी बात है अट्ठारह सौ निन्यानवे पद जो निकल कर आए हैं SPORTS के। अभी तक की सबसे बड़ी SPORTS की ये भर्ती आई है। वीडियो को आप कंप्लीट देखना, पोस्ट ऑफिस में वीडियो निकली है। और कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया से सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। और कहां-कहां पर अप्लाई करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर स्टार्टिंग जो डेट है वो है दस ग्यारह से, फिर लास्ट डेट जो है नौ बारह, फिर ऑनलाइन फीस पेमेंट भी जो है वो नौ बारह है। डेट, अ, विंडो एप्लीकेशन फॉर्म दस बारह से चौदह तक। उसके बाद इसमें ऑनलाइन आपको इन-, जो है फॉर्म भरना है, फिल करना है। पोस्टल असिस्टेंट में वैकेंसी है, सॉर्टिंग असिस्टेंट में वैकेंसी है, पोस्टमैन में, मेल गार्ड में और मल्टी टास्किंग स्टाफ में जो है वैकेंसी है। अभी हम आपको बताएंगे कि इसमें कौन-कौन से गेम में है वो भी हम आपको बताएंगे। और पे स्केल क्या रहेगा, हम पहले पे स्केल की बात कर लें तो पे स्केल पोस्टल असिस्टेंट का लेवल फोर रहेगा और, अ, सॉर्ट असिस्टेंट का लेवल फोर, फिर postman level three, mail guard three और मल्टीटास्किंग स्टाफ एक लेवल रहेगा। उसके बाद vacancy postal circle wise vacancy है। इसमें आपकी जो एज वगैरह है वो भी आपको हम बताएंगे क्या क्या रहेगी इसमें। जैसे पोस्टल असिस्टेंट के लिए अट्ठारह से सत्ताईस ईयर रहेगी, सॉर्टिंग असिस्टेंट अट्ठारह से सत्ताईस साल रहेगी, पोस्टमैन अट्ठारह से सत्ताईस, मेल गार्ड अट्ठारह से सत्ताईस, मल्टीटास्किंग अट्ठारह से पच्चीस साल। इसमें छूट और रिलैक्सेशन क्या क्या मिलेगा, किस किस को मिलेगा वो भी हम आपको बता देते हैं। Relaxation limit five year in case additional, uh, five year allow candidate schedule S C S T caste जो है उनको रहेगा ओनली फॉर, ये जो है रिलैक्सेशन है उन्हीं को रहेगा। यहाँ पर जो है, uh, फाइव ईयर का रहेगा। Upper limit five year only candidate belong the schedule caste S C S T, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बैचलर आपके पास जो है डिग्री होनी चाहिए, knowledge working on computer, post postman और mail guard twelfth standard recognise should be local language, postal circle division, knowledge for working computer, valid licence, two wheeler motor vehicle, post, uh, office only, uh, benchmark diesel accepted. उसके बाद इसमें क्या रहेगा, अब नीचे की साइड, साइड चलते हैं। नीचे की साइड है four post multitasking staff tenth standard रहेगा। नंबर सिक्स, यहाँ पर हम बात कर लेते हैं गेम्स की। तो गेम्स के कौन-कौन से बच्चे जो है इसमें जो है क्या लेवल इसमें चलेगा और किस लेवल तक ये रहेगा वो हम आपको जो है इसमें बताने जा रहे हैं। तो SPORTS की हम बात करते हैं यहाँ पर।
सबसे पहले हम बात करते हैं sport person who have represent the state on the country national international sport mention सातवां पेयर नंबर भरना है उनको। बी उनको जो है sport person who have inter university university वो भी पार्टिसिपेट कर सकता है। स्पोर्ट्स रिप्रेजेंट स्टेट स्कूल्स या फिर आपने कोई अवार्ड्स जीता हो वो भी जो है इस फॉर्म को भर सकता है। लिस्ट ऑफ गेम्स यहाँ पर है, आप इसमें देख सकते हो कौन कौन से गेम है। आर्चरी, अट्टापट्टू, ball badminton, basketball, body building, bridge, chess, cycling, deaf sport, athletics, badminton, baseball, bridge, boxing, carrom, cricket, polo, cycles. तो अगर आपका इसमें गेम्स है तो आप अप्लाई कर सकते हो। 64 के आसपास जो है इसमें गेम्स है। अभी हम बात करते हैं वन बाय बाय वन कौन कौन सा, fencing, golf, handball, ice hockey, ice skating, kabaddi, rowing, judo, motor, para sports, polo, shootings, roll rowing, sepak takraw, soft tennis, football, gymnastic, hockey, ice hockey, judo, karate, kho kho, mallakhamb, netball, pencil, power lifting, shooting ball. Shooting ball के जो भी बच्चे हैं वो भी ध्यान दें। Roller skating, rugby, soft ball, squash. इसके अलावा इसमें जो है आप सेपक टाकरा तो आपका हो गया था, taekwondo, tennis, टिपाइन ball, tug of war, weight lifting, yogasana, tennis ball, volleyball, wushu, yogasana ये है। इसके अलावा ये आपको दे रखा है, अगर आपने जो है इंटरनेशनल खेल रखा है तो फॉर्म वन फिलिप करना है, नेशनल खेल रखा है form two, inter university form three और नेशनल स्पोर्ट गेम और फॉर स्कूल्स उसके लिए फोर है, फोर वाला ही उनको फिलिप करना है। और फा-, फाइव जो है फिजिकल एफिशिएंसी ड्राइव का है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर नीचे की साइड और चलते हैं तो, अ, ये है फर्स्ट रेफरेंस, अ, दिया जाएगा जो सिलेक्शन का रहता है और जो ऑर्डर होता है। सबसे पहले इंटरनेशनल अगर किसी ने खेला है तो सबसे पहले उनको रखा जाएगा। उसके बाद सेकंड रेफरेंस जो है वो दिया जाएगा senior level national championship by sport federation youth organise Indian Olympics, और थर्ड प्लेस होनी चाहिए कम से कम पार्टिसिपेंट्स में। अ, इसमें दे रखा है third place between the candidate participating senior and junior national championship game candidate heavy win the medal senior national championship. उसके बाद फिर दिया जाएगा थर्ड रेफरेंस, अगर कोई बच्चा नहीं मिलता है उसके बाद थर्ड रेफरेंस है यूनिवर्सिटी का, inter university competition conduct by third position in final और विन मेडल। उसके बाद फोर्थ रहता है यहाँ पर जो होता है इसमें Those have represent the inter school national game third place all India university in medal position up to third place. Fifth reference दिया जाता है, अगर इनके बाद अगर नहीं मिलते हैं तो फिर रेफरेंस जो अवार्ड वगैरह है, नेशनल एफिशिएंसी अवार्ड है, वो जीत रखा है तब उनको दिया जाता है। सिक्स होता है आपका next reference will be given the state union territories state school team level mention category second या fourth could not be win the medal position same order, फिर उनको रेफरेंस दिया जाता है। उसके बाद जो है in event the tie candidate have the higher position give, ये है कुछ अब पोजीशन है, आप पढ़ सकते हो उनको। उसके बाद नीचे की हम बात है how to apply, apply आपको कैसे करना है, तो अप्लाई के लिए ये वाला जो लिंक है, ऑनलाइन लिंक है, ये वीडियो के आपके नीचे भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर जाना है आपको, अप्लाई करना है, डिटेल अपनी भरनी है और आपको जो है अप्लाई कर देना है। उसके बाद जो इसमें मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ अभी। जो क्लोजिंग डेट है वो है नौ बारह दो हज़ार तेईस तक, और जो इसकी एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपकी रहेगी हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। तो आप देख लेना आपका क्या क्या इसमें रहने वाला है। उसके बाद जो इसमें रहता है हमारा, जो आपकी जो ऑर्डर वाइज ऑर्डर है, ये आपकी छूट्स मिलेगी, ये आप देख सकते हो। उसके बाद नेट जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपकी स्टेट वाइज वैकेंसी है, जिस जिस स्टेट से आप हो। तो सबसे पहले सर्कल वाइज जो स्टेट है उनमें आंध्र प्रदेश में सत्ताईस पोस्टल असिस्टेंट में, शॉर्ट असिस्टेंट में दो है, पोस्टमैन में पंद्रह है, टोटल मिलाकर मल्टीटास्किंग में सत्रह वैकेंसी। असम में दो वैकेंसी है शॉर्ट असिस्टेंट में, और पोस्टमैन में दो और मल्टीटास्किंग में चार वैकेंसी है। बिहार में पंद्रह वैकेंसी है, पोस्टल असिस्टेंट में सात वैकेंसी शॉर्ट असिस्टेंट में, और पोस्टमैन में कुछ नहीं है। छत्तीसगढ़ में सात वैकेंसी है पोस्टल असिस्टेंट में, और दो वैकेंसी है आपकी शॉर्ट असिस्टेंट में, और पांच पोस्टमैन में है, और एमटीएस में आठ वैकेंसी है। दिल्ली में चौंतीस वैकेंसी है, सबसे ज़्यादा है। असिस्टेंट शॉर्ट असिस्टेंट में चौदह वैकेंसी है, पोस्टमैन में दस वैकेंसी है, एमटीएस में उनतीस वैकेंसी है। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर, अब हमारा जाता है गुजरात। तो गुजरात में वैकेंसी तैंतीस है और आठ वैकेंसी और छप्पन वैकेंसी आपकी अलग है, और टोटल आठ वैकेंसी। तो अलग अलग है, हरियाणा में अलग है वैकेंसी, तो आपके अलग अलग है। आपका जोन सा भी स्टेट है, हिमाचल प्रदेश में अलग है, जम्मू कश्मीर में भी है और झारखंड में भी है। तो आप देख सकते हो वन बाई वन जो है, झारखंड में वैकेंसी है, कर्नाटका में बत्तीस शॉर्ट असिस्टेंट में, केरल में इकतीस, मध्य प्रदेश में फिफ्टी एट वैकेंसी है असिस्टेंट में, महाराष्ट्र में चौवालीस, नॉर्थ ईस्ट में छः, उड़ीसा में उन्नीस, पंजाब में तेरह, राजस्थान में पंद्रह, तमिलनाडु में एक सौ दस, तेलंगाना में सोलह, उत्तर प्रदेश में पंद्रह, उत्तराखंड में बारह। तो ये अलग अलग है। एमटीएस में सबसे ज़्यादा जो है वैकेंसी एक सौ इकतीस महाराष्ट्र में है और एक सौ चौबीस तमिलनाडु में है। तो अलग अलग है।
टोटल मिलाकर वेस्ट जो है शॉर्ट असिस्टेंट में पाँच सौ अट्ठानवे वैकेंसी है और एक सौ तिरालीस जो है शॉर्ट असिस्टेंट में है और पोस्टमैन में अलग है। तो पाँच सौ पचासी टोटल तीन सौ पचासी तो टोटल मिलाकर जो बैठता है वो बैठता है आठ सौ निन्यानवे वैकेंसी बैठती है। तो अपने अपने स्टेट में करना है आप लोगों को, आप जो से भी स्टेट से हो उसी में आपको अप्लाई करना है। और ये आपकी जो है लोकल लैंग्वेज आपको ज़रूर आनी चाहिए, ये लैंग्वेज है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना या हमारे टेलीग्राम पर आप हमें फॉलो कर लेना, वहाँ पर जाकर आप जो है इसको भर सकते हैं। ये आपका फॉर्म है, कुछ इस प्रकार से आपको भरना है। और दोस्तों आपसे निवेदन है इस वीडियो को ज़्यादा से शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।